जो भी बाबा साहब का का काम आगे बढ़ाएगा, उसको ये सरकार सिर्फ मार ही सकती है। पच्चीस दिसंबर एक ऐसी डेट है जो हम सब में से कोई भी नहीं भूल सकता। बाबा साहब ने मनुस्मृति उस दिन जलाई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। पूरे बंदूकधारी थे, सब थे। हमने उस दिन की कोर्ट हियरिंग्स भी की। उन्हें मौका मिले तो किसी भी प्रकार से हमको गोली मारी जा सके या गोली चलाई जा सके। खुले आम AMIT SHAH साहब का नाम ले रहे थे पुलिस वाले और एक सीनियर हमारे लॉ ऑफिसर भी हैं कंट्री के, उनका भी नाम ले रहे थे। वरना जज लोया को भी मरवा दिया गया था, उसका भी कुछ नहीं हो पाया। तो आप तो उसके सामने बहुत छोटी चीज़ है। मनुवादी मानसिकता से ग्रसित जो मंत्री सरकार में बैठे हुए हैं और जो मनुवादी मानसिकता से ग्रसित करप्ट ऑफिसर्स हैं वो कर रहे हैं। तो ये जो गुंडा तंत्र पुलिस के माध्यम से, कुछ भ्रष्ट ऑफिसर्स के माध्यम से चलाया जा रहा है, उसको हम ख़त्म करेंगे। हमें कम से कम फिजिकली मारा नहीं गया, बंदूकें दिखाई गई, AMIT SHAH साहब के नाम से डराया गया, ये सब कार्य किए गए।
दिल्ली दंगों को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं, सरकार की भूमिका हो या पुलिस की भूमिका हो, गृह मंत्रालय तक इसकी आंच पहुंच रही है। मेरे साथ सीनियर वकील MEHMOOD PRACHA हैं जो इस पूरे मामले को देख रहे हैं और इनको सोशल जस्टिस के वकील के रूप में भी जाना जाता है। दलित, मुस्लिम, पिछड़ा, शोषित, वंचित, गरीब लोगों की वकील के तौर पे भी जाना जाता है। लगातार देश भर में ये इस तरह के मामले को लड़ते रहे हैं। DELHI POLICE ने एक लंबी पूछताछ की है। MEHMOOD PRACHA का आरोप है कि उनके साथ बदतमीजी हुई है, उनके साथ डेकोरम से हटकर पूछताछ हुई है और कुछ गलत व्यवहार हुआ है। मेरे साथ खुद MEHMOOD PRACHA हैं। क्या हुआ था ये पूरा मामला और किस तारीख का?
ये 24 तारीख का मामला है और जो आप अभी कह रहे थे कि जिसकी आंच जो है होम मिनिस्ट्री तक जा रही है, तो जो आग जहाँ से लगाई जाएगी उसकी आंच वहाँ तक पहुँचेगी ही पहुँचेगी। तो इसमें किसी को कोई शक होना नहीं चाहिए। भारत का संविधान इतना शक्तिशाली है कि वो आज भी इस मुश्किल हालात में भी सबको न्याय दिला सके और यही हम साबित कर रहे हैं। और वो साबित 24 तारीख की रात को भी हो गया कि 200 लोग अगर बंदूकों के साथ भी आते हैं तो भारत का संविधान सिर्फ 4-5 लोग भारत के संविधान और कानून की, की मदद लेकर उसको रोक सकते हैं और उनको शर्मिंदा होकर वापस जाना पड़ सकता है। तो यह है भारत के संविधान की ताकत। दूसरी बात यह है कि उन, उस दिन जो रेड हुई हमारे ऊपर, उसका सीधा-सीधा मकसद जो हमें 24 दिसंबर को जो रेड हुई, एक तो बहुत ही प्लानिंग के साथ हुई और जब दिन में 12 बजे आए थे वो करीब, और अगले दिन सुबह यानी कि 25 दिसंबर को, 25 दिसंबर एक ऐसी डेट है जो हम सब में से कोई भी नहीं भूल सकता।
24 दिसंबर को। क्या वक्त था सर?
बाबा साहब ने मनुस्मृति उस दिन जलाई थी 1927 में। 25 दिसंबर की 3 बजे तक करीब 15 घंटे ये रेड चली थी। पूरे बंदूकधारी थे, सब थे। हमने उस दिन की कोर्ट हियरिंग्स भी, क्योंकि हमारा एक महत्वपूर्ण बाबा साहब की एक एजुकेशन फाउंडेशन का मसला था, वो कोर्ट हमने बंदूकों के साये में ही उस दिन हमने देवली गांव का जो एक बाबा साहब की मूर्ति का एक इशू था और एक पाँच एकड़ के करीब जगह थी जो एससी कम्युनिटी की थी, उसका बंदूकों के साए में हमने बहस की और वो हम मुकदमा उस दिन जीते भी। तो एक तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, उनके दो ही मकसद थे कि एक तो वो हमारे पास जो सबूत है, ना सिर्फ दिल्ली दंगों के जिसके तार जो हैं ऊपर तक जा रहे हैं, वो हमारे पास सबूत मिल रहे हैं। हम दो दर्जन से भी ज़्यादा RSS के लोगों को उसमें अरेस्ट भी करवा चुके हैं। हम नहीं बल्कि हम कोर्ट के माध्यम से, क्योंकि ऑर्डर तो कोर्ट करता है, हम तो सिर्फ बहस करते हैं, करा चुके हैं। और एक ये वजह थी, और दूसरा अगर उन्हें मौका मिले तो किसी भी प्रकार से हमको गोली मारी जा सके या गोली चलाई जा सके, इस प्रकार का उनके दो मंशा नज़र आ रहे थे। मगर जो
200 पुलिसकर्मी थे या कोई सिविल में भी थे लोग?
सारे सिविल में थे, नीचे जो वर्दीधारी भी थे, ऊपर जो आए करीब बीस के करीब लोग जो थे वो सब सिविल में थे, सबके पास हथियार थे। और सबने जो सबसे हैरानी की बात ये थी कि खुले आम AMIT SHAH साहब का नाम ले रहे थे पुलिस वाले, और एक सीनियर हमारे लॉ ऑफिसर भी हैं कंट्री के, उनका भी नाम ले रहे थे कि, और तरह तरह की धमकियां दे रहे थे कि आपको, हमें सबको पता है, सारी देश की एजेंसियां प्राचा साहब आपके पीछे लगा रखी हैं, लेकिन तब भी हमें कुछ नहीं मिला। तो अब सीधा सीधा मैसेज देने आए हैं हम AMIT SHAH की तरफ, साहब की तरफ से कि या तो आप ये सब काम छोड़ दीजिए जो आप करते हैं सरकार के खिलाफ और दिल्ली दंगों में ख़ास तौर पे, वरना जज लोया को भी मरवा दिया गया था, उसका भी कुछ नहीं हो पाया, तो आप तो उसके सामने बहुत छोटी चीज़ है। इस प्रकार की धमकियाँ ये सब वीडियो पे है, तो मतलब ये उस प्रकार से ये पुलिस की वीडियो में ही नज़र आएगा।
ये पुलिस वाले बोल रहे थे आपसे? लोग कह रहे हैं कि उनके पास कोर्ट का ऑर्डर था आपके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन का।
नहीं, उनके पास कोर्ट का ऑर्डर था, वो कोर्ट को भी क्या तो गुमराह करके किया है, और वो कोर्ट का ऑर्डर भी एक तरह से गैर कानूनी था। मगर हमने क्यों माना वो? हमने माना इसलिए क्या चाहे वो सही ऑर्डर था या गलत ऑर्डर था, जब तक वो ऑर्डर हम सेटिस्फाइड नहीं करा लेते किसी वो उससे बड़ी अदालत से, तब तक वो मानना हमारा फ़र्ज़ था, इसीलिए हमने वो कोर्ट का ऑर्डर माना। हालांकि वो कोर्ट का ऑर्डर भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी रेजोल्यूशन पास के कहा करके कहा है, और bar council of bar association of India ने भी कहा है कि वो गैर कानूनी ऑर्डर था, परंतु फिर भी हमने वो
क्या ऑर्डर क्या था? लोअर कोर्ट से ऑर्डर था वो?
हाँ, सिर्फ एक ही ऑर्डर था मजिस्ट्रेट साहब की तरफ से, वो ये था कि जो हमने एक शिकायतकर्ता की शिकायत ईमेल के ज़रिए भेजी है, उसके आउटबॉक्स में से क्या वो हमारी ईमेल से गई है या नहीं है, गई है। लेकिन क्योंकि वो क्लाइंट अटर्नी रिलेशनशिप, यानी कि मेरे मुवक्किल और मेरे बीच में क्या बात हुई है, ये ना बताने के लिए मैं कानूनी तौर पे भी बाध्य हूँ और मेरी जिम्मेदारी भी है, तो इसीलिए मैंने वो नहीं बताया। लेकिन क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर था, हमने पासवर्ड के ज़रिए अपना आउटबॉक्स खोल के उनके हवाले कर दिया कि आप निकाल लो, हम इसको नहीं देंगे। लेकिन उन्होंने मेरे सारे कंप्यूटर चेक किए, हैकिंग मशीन्स भी लाए थे, वो नीचे भी बता रहे थे कि पच्चीस तीस कंप्यूटर हमने लैपटॉप्स लगा रखे हैं, हमने ये सब आपके ऊपर इतना बड़ा छापा। मैं तो ये जानना चाह रहा हूँ कि ये एक छोटी सी कंप्लेंट जो कि हमने सबसे पहले जो कंप्लेंट जो ईमेल के ज़रिए हमने की, उसमें सबसे पहला नाम हर जगह कमिश्नर ऑफ पुलिस का था।
चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का था, chief justice of Delhi high court का था, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के थे, इन सबको क्योंकि पुलिस कंप्लेनेंट्स की कंप्लेंट नहीं ले रही थी थानों में, उनको मार के भगा रही थी, तो क्या वकील अगर ईमेल के ज़रिए कंप्लेंट कराएंगे तो ये गुनाह है? तो ये गुनाह तो हम बार बार करेंगे। दूसरी बात, जो दूसरी चीज़ें भी जो हम बहुत सारे हमारे दूसरे भी केसेस हैं, जो ईमानदार आईएएस ऑफिसर हैं, उनके भी काफ़ी सारे सबूत जो सब सरकार के खिलाफ इकट्ठे किए हैं, जो हम पीआईएल्स डाल रहे हैं, वो भी सबूत शायद छीनने की कोशिश में आए थे वो लोग, लेकिन बाबा साहब के संविधान ने सब नाकाम किया और वो बेइज्जत होकर गए वहाँ से।
आप कोर्ट जा रहे हैं इन सब पूरे मामले को लेकर, कोर्ट भी जा रहे हैं?
देखिए, कोर्ट हम सिर्फ जो हमारे ऊपर हमला हुआ, जो वकीलों के ऊपर हमला है, उसके लिए हम कोर्ट नहीं जाएंगे, बिल्कुल नहीं जाएंगे। ये जो हमारे सुप्रीम कोर्ट में जज साहिबान बैठे हैं, हाई कोर्ट के जज साहिबान बैठे हैं, उनको हम अपने ऊपर सारी पीड़ाएं झेल कर ये रियलाइज़ कराना चाहते हैं कि किस प्रकार का माहौल अब बन गया है। क्योंकि अभी जो खबरें खुद कई न्यूज़पेपर्स ने कवर भी की हैं, इंडियन एक्सप्रेस में से एक है, वो ये बता रहा है कि जो जो बात हम कह रहे थे इस केस के सिलसिले से, जो MEHMOOD PRACHA जो केस कर रहा है, तो जो पुलिस बोल रही है वो सब झूठ है और जो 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 मैं बोल रहा हूँ वो सब सच है। इस प्रकार की रिपोर्टिंग हो रही है बड़े बड़े नेशनल न्यूज़पेपर्स में। तो ये जो गुंडा तंत्र पुलिस के माध्यम से, कुछ भ्रष्ट ऑफिसर्स के माध्यम से चलाया जा रहा है, उसको हम ख़त्म करेंगे। इसमें किसी को भी कोई शक नहीं होना चाहिए। और सारे पुलिस ऑफिसर जो कि संविधान तोड़ के कार्य कर रहे हैं, हम पहले दिन से बोलते आ रहे हैं, वो सब जेल में होंगे। कमिश्नर पुलिस हमें जान से मारने की पूरी कोशिश हुई, मैं आपको बता तो रहा हूँ, बारह बजे तक रात के हमें कम से कम फिजिकली मारा नहीं गया, बंदूकें दिखाई गई, AMIT SHAH साहब के नाम से डराया गया, ये सब कार्य किए गए।
बदसलूकी भी हुई आपके साथ?
परंतु हम पे हमला जो हुआ वो जब बारह बजे के करीब वो सब वापस चले गए थे, फिर दोबारा जो फ़ोन पे बात करके दोबारा किसी से आया, फिर उन्होंने ये कहा कि हम किसी भी हालत में आपका ये जो वो है लैपटॉप, ये सॉरी हार्ड डिस्क लेके ही जाएंगे। उसका ये भी बहाना बनाया उन्होंने लास्ट में कि हम इसको सील कर देते हैं, चलिए, मतलब उनका वही था कि उसको किसी भी प्रकार से लूट के वहाँ से ले जाया जा सके। और हमने खुद पुलिस की जो टीम आई थी, क्योंकि वो गलत बयानी कर रहे थे, उनमें से जो आईओ अपने आप को बता रहे थे वो आईओ ही नहीं थे, हमने खुद सौ नंबर पे फ़ोन करके उनको बुलाया पुलिस को, तब हमने आइडेंटिफाई कराया। तो जब एक वकील के साथ ऐसा हो सकता,
कौन लोग थे फिर जब सौ नंबर पे पुलिस आई, लोकल पुलिस आई?
तो वो आईओ नहीं निकले। जो व्यक्ति आईओ बन के हमसे सारी कार्रवाई कर रहे थे सुबह से, तो वो आईओ ही नहीं निकले, वो कोई और व्यक्ति थे, वो इंस्पेक्टर थे जिनका जो आईओ नहीं थे, और कोर्ट का ऑर्डर सिर्फ आईओ साहब की तरफ को होता है। तो ये जो चीटिंग, फोर्जरी का जो और जो हैकिंग का जो कार्य किया है वो DELHI POLICE के इंस्पेक्टर ने किया है, जिसको आके निज़ामुद्दीन से इंस्पेक्टर साहब ने आइडेंटिफाई किया कि ये आईओ तो नहीं है परंतु ये पुलिस ऑफिसर्स है। तो जो पुलिस ऑफिसर हैं वो मतलब आप समझ लीजिए लूट तक का उनका अटेम्प्टेड रॉबरी का केस उनके
क्या लग रहा है ये स्टेट स्पॉन्सर्ड होने का आप आरोप लगा रहे हैं?
स्टेट स्पॉन्सर्ड नहीं, मनुवादी मानसिकता से ग्रसित जो मंत्री सरकार में बैठे हुए हैं और जो मनुवादी मानसिकता से ग्रसित करप्ट ऑफिसर्स हैं वो कर रहे हैं। स्टेट तो हम लोग हैं, भारत के नागरिक स्टेट है, हमें इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। ये लोग जो सरकार भी बनती है, इलेक्टेड सरकार होती है, वो स्टेट नहीं होती। स्टेट मैं और शंभू जी हैं, हम लोग हैं स्टेट।
तो आप कानूनी मदद कोर्ट क्यों नहीं जा रहे हैं? आपके साथ जो बदसलूकी हुई है, जिस तरह से रेड
देखिए, हम एफआईआर दर्ज कराने के लिए तो हमने एप्लीकेशन लगाई दी है, कमिश्नर ऑफ पुलिस साहब के खिलाफ भी और दूसरे लोगों के खिलाफ एक सौ छप्पन तीन लगा दिए। लेकिन जो पूरी वकीलों की कम्युनिटी पे हमला हुआ है, जिसके लिए पूरे देश में वकील नाम बंद हो रहे हैं, क्योंकि इस प्रकार से तो कोई प्रैक्टिस ही नहीं कर पाएगा ना। और इस प्रकार से तो आ, आ, किसी भी वकील के घर जाके किसी के खिलाफ भी कुछ छीन सकते हैं। ये तो बिल्कुल ही जैसे मैं टेंडर,
बार एसोसिएशन का क्या रुख है, वो लोग आपके साथ हैं?
पूरे देश की बार एसोसिएशन हमारे लिए रेजोल्यूशंस भी पास कर रही है, सुप्रीम कोर्ट से लेके और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स तक, और मार्च और जुलूस भी निकालने की तैयारी हो रही है। लेकिन हम बुनियादी चीज़ जो है, ये जो बार पे हमला हुआ है, वकीलों पे हमला हुआ है, इसकी जिम्मेदारी हमारे सुप्रीम कोर्ट में जो जज साहिबान बैठे हैं उनके ऊपर है, और हाई कोर्ट के जो जज साहिबान दिल्ली के ख़ास तौर पे हैं उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे इसकी कॉग्निजेंस लें कि किस प्रकार से गलत ऑर्डर पास किए जाते हैं। जो जुडिशल ऑर्डर्स भी पास हुए हैं वो भी न्यायोचित नहीं है, हमारा ये कहना है। तो हम ये चाहते हैं कि MEHMOOD PRACHA को ऊपर वाले ने इतना बड़ा हौसला और दिल दिया है कि जितने भी जुल्म करने हैं, इन्हें गोली मारनी है या जेल भेजना है या झूठे झूठे मुकदमे लगाने हैं मेरे ऊपर, मैं झेलूंगा। लेकिन मैं दुनिया को ये दिखाना चाहता हूँ कि ये जुल्म हो रहे हैं और जज साहिबान को इसके लिए जागना चाहिए और कुछ एक्शन सुओ मोटो लेना चाहिए।
एक आखिरी सवाल, ये सब कुछ सीसीटीवी में कैद है।
सीसीटीवी में जो हम AMIT SHAH जी के लिए कह रहे हैं और एक जो सीनियर लॉ ऑफिसर्स के लिए, वो सब कुछ तय है। धमकियाँ, बंदूकें, धमकाना, सब कुछ जो पुलिस ही कोर्ट द्वारा आदेशित जो थे, जो दो वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए कैमरे लाई थी, अगर वो दुनिया के सामने आ गए तो मैं एक शब्द नहीं बोलूँगा, सारी दुनिया देखेगी कि क्या हुआ था उस दिन। सारे एलिगेशंस हमारे सच हैं और जो पुलिस बोल रही है वो सरासर झूठे हैं, साफ साफ हो जाते।
तो आपको लगता है कि आप चूंकि ज़्यादातर जो वीकर सेक्शन के लोग हैं, खासकर schedule caste, schedule tribe, OBC, minority के लोगों का केस लड़ते हैं, इस वजह से भी ये मुश्किल है और दिल्ली दंगा भी एक वजह है?
दिल्ली दंगा इमीडिएट वजह है, लेकिन जो हम जो ईमानदार आईएएस ऑफिसर्स हैं उनके केसेस लड़ रहे हैं बहुत सारे, जो हम शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए केसेस लड़ रहे हैं जिसमें बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स भी के खिलाफ भी एफआईआर हुई है, तो वो मुख्य वजह है कि जो भी बाबा साहब का का काम आगे बढ़ाएगा उसको ये सरकार सिर्फ मार ही सकती है और तो कोई इनके पास इलाज।
दिल्ली दंगों में क्या अपडेट है आपके पास, क्या जानकारी है जिससे लगता है कि आपको टारगेट किया जा रहा है?
दिल्ली दंगों में देखिए, बाकी सब लोग जो आज तक जितने भी दंगे हुए हैं उसमें हम लोग क्या करते हैं, चाहे तो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के साथ हो या उनके साथ वायलेंस हो या ट्राइबल्स के साथ हो या दूसरे मुसलमानों के साथ हो या आ, आ, या दूसरे माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हो, तो हम लोग क्या करते हैं, जो ये जो मनुवादी तंत्र है ये खुद ही जुल्म करता है। जैसे इस केस में जब मारेंगे भी शेड्यूल कास्ट को ही और मुकदमे भी उन्हीं के खिलाफ दर्ज कर लेते हैं उन पर प्रेशर बनाने के लिए। तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं, हम लोग उनको सिर्फ छुड़ा लेते हैं। तो उससे तो उनको मनुवादी व्यवस्था को कोई फ़र्क पड़ ही नहीं सकता, क्योंकि उनके पास कलम की ताकत है और वो हज़ारों मुकदमे हम पे कराते रहेंगे और हज़ारों साल तक हम उन्हें छुड़ाते रहेंगे। हम क्या काम कर रहे हैं जो बाकी लोगों से अलग है, हम जो करने वाले हैं, ये ये जो जुर्म करने वाले हैं, ये मर्डर्स करने वाले हैं या ये रेप करने वाले हैं या ये बम लगा के हमारे एस सी एस टी और माइनॉरिटीज़ के घर उड़ाने वाले हैं, हम उन लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज करा के उनको जेल भेजने की तैयारियां कर रहे हैं।
कितने लोगों को अब तक कितने एफ आई आर दर्ज करवा चुके हैं दिल्ली दंगे में?
तो हम ये समझते हैं कि इस प्रकार से जो ये कार्यवाही होगी इससे ये सब दंगे और जो हमले हैं ये रुकेंगे और इसका परमानेंट इलाज होगा। तो अभी हम दो दर्जन से भी ज़्यादा RSS के लोगों को इसमें इन्हीं दंगी दिल्ली दंगों में अरेस्ट करा चुके हैं, जो कि GODI MEDIA नहीं दिखाएगी, मर्डर केस में, और एक महिला जो 80 साल से भी ऊपर थी उनको जिंदा जलाने के लिए हम उनको दो दर्जन से भी ज़्यादा RSS के कार्यकर्ताओं को अरेस्ट करा चुके हैं, जिसमें RSS ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट भी दी है और वो बड़ी हास्यास्पद है। उन्होंने ये कहा है कि लोकल पुलिस पैसे लेकर RSS के लोगों को बंद कर रही है।
तो ये MEHMOOD PRACHA हैं, इनकी हंसी का मतलब समझिए कि इनके दफ्तर पर पंद्रह घंटे से ज़्यादा की कार्रवाई होती है और वो सीसीटीवी में सब कैद हैं। MEHMOOD PRACHA कह रहे हैं कि अगर वो झूठ बोल रहे हैं तो उस वीडियो रिकॉर्डिंग को जारी किया जाए। आप लोगों को तय करना है, अपना अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए कि आप इस पूरे मामले को लेकर क्या सोचते हैं। कैमरामैन आशीष के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, NATIONAL DASTAK, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।